Hello everyone, welcome to Poonam's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही smooth, silky and delicious chocolate mousse shots की रेसिपी। ये बनाने में जितने आसान है, खाने में उतने ही टेस्टी लगता है। जिनको चॉकलेट बहुत ज़्यादा पसंद है उनके लिए तो ये बहुत बढ़िया रेसिपी है। तो चलो फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ 1 cup full fat milk. ये रूम टेम्परेचर वाला मिल्क है जिसे मैंने इस बाउल में ले लिया है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे कॉर्नफ्लावर। यहाँ पर मैं ले रही हूँ 1.5 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। अब हम इसके अंदर डाल देंगे Powdered Sugar. तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ 1/4 cup Powdered Sugar. ये मेजरिंग कप है, अगर आपके पास ये ना हो तो आप 4 टेबल स्पून Powdered Sugar ले लीजिए। यहाँ पर मैंने Cocoa Powder ले लिया है 2 टेबल स्पून। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ 1 पिंच नमक। नमक डालने से चॉकलेट का फ्लेवर और भी बढ़िया आता है। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ 1/4 टीस्पून Coffee Powder. ये इंस्टेंट Coffee Powder है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो Cocoa Powder और कॉर्नफ्लावर है उनके लम्स अच्छे से निकल जाएं। अच्छे से मिक्स होने के बाद हम इसे एक बार छान लेंगे ताकि जो भी लम्स गुठलियाँ इसके अंदर बची है वो निकल जाए। तो उसके लिए मैं यहाँ ले रही हूँ एक स्ट्रेनर। इसके नीचे मैं रख रही हूँ एक सॉस पैन, क्योंकि हम इस मूस को इस सॉस पैन के अंदर बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सारा बैटर इसके अंदर डाल दिया है। ये देखिए जो ऊपर बच गए छोटे छोटे लम्स हम इसे निकाल देंगे। अब हम इसे रख देंगे गैस के ऊपर। फ्लेम को हमने लो टू मीडियम रखा है और इसे कंटिन्यू हम चलाते रहेंगे। हमें इसे गाढ़ा होने तक कुक करना है और कंटिन्यू चलाते जाना है, क्योंकि हमने इसके अंदर Cocoa Powder और कॉर्नफ्लावर डाला है तो इसके अंदर बहुत जल्दी लम्स पड़ सकते हैं। हमें इस मूस को बहुत ही स्मूथ एंड सिल्की बनाना है, तो इसके लिए हमें इसे कंटिन्यू चलाते रहना होगा। ये देखिए ये गाढ़ा पड़ना शुरू हो गया, तो इसके अंदर मैं डाल देती हूँ 1 टेबल स्पून Cream. ये घर की फ्रेश Cream है, आप चाहो तो यहाँ पर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। आपको इसके अंदर 1 टेबल स्पून बटर डालना होगा। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ ग्रेट किया हुआ Dark Chocolate. ये छोटा आधा कप चॉकलेट है। आप चाहो तो इसकी जगह पर 4 टेबल स्पून चोको चिप्स भी डाल सकते हो। अब ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये गाढ़ा हो चुका है और चॉकलेट भी हमारी मेल्ट हो चुकी है। तो अब हम कर देंगे फ्लेम को ऑफ और इसे कर लेंगे थोड़ा सा ठंडा। कंटिन्यू चलाते हुए हम इसे रूम टेम्परेचर पर आने देंगे। हमें बहुत ज़्यादा ठंडा भी इसे नहीं करना है। अगर बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया तो ये अच्छे से कप्स के अंदर सेट नहीं होगा। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको बता देती हूँ। इस तरीका का क्रीमी हमारा ये बैटर होना चाहिए। तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो हम इसे फिर से एक बार छान लेते हैं ताकि इसके अंदर बॉईल करते समय अगर कुछ गुठलियाँ आ चुकी हो तो वो भी निकल जाए। ऐसा करने से हमारा जो मूस है वो बहुत ही सिल्की एंड स्मूथ बनेगा। यहाँ पर shorts के ग्लासेस लेकर इसे सेट कर लेंगे। यहाँ पर मैंने छोटे छोटे shorts के ग्लासेस लिए। आप चाहो तो इसे कप्स में भी सेट कर सकते हो। इस तरीके से हम इसके अंदर डाल देंगे सारे मूस के बैटर को और अच्छे से टैप कर लेंगे ताकि इसके अंदर कोई एयर पॉकेट्स ना रह पाए। अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। हमने सारे ग्लासेस फिल कर लिए हैं। अब हम इसे रख देंगे सेट होने के लिए फ्रीज के अंदर आधे घंटे के लिए। तो यहाँ देखिए आधा घंटा हो चुका है, मूस हमारा बिल्कुल सेट हो चुका है। इस तरीके से प्रेस करने पर हाथों पर नहीं चिपक रहा है, यानी बिल्कुल परफेक्ट है। अब मैं यहाँ ले रही हूँ थोड़ा सा Cocoa Powder और इसके ऊपर हम इसे कर लेंगे डस्ट। तो ये देखिए इस तरह से हम Cocoa Powder को सारे मूस के ऊपर स्प्रिंकल करेंगे ताकि इसके ऊपर बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा लुक आ जाए। तो यहाँ पर परफेक्टली हमारे मूस बनकर तैयार है। ये देखिए mousse shots के जो ग्लासेस है बहुत ही प्यारी और डिलीशियस लग रही है। तो है ना ये बहुत ही आसान सी रेसिपी। तो ये लीजिए मैं आपको इसे स्पून में निकाल कर बताती हूँ। ये देखिए इसका कितना स्मूथ एंड सिल्की स्ट्रक्चर है। तो कैसे लगी आपको हमारे mousse shots की रेसिपी, हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताना। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you so much.